हेलो एवरीबॉडी, आज हम लोग SCIENCE से चैप्टर टू जो है वो देखने वाले हैं। जैसा कि पिछली वीडियो में हम लोगों ने चैप्टर वन को कंप्लीट किया था, <clears throat> सारे टॉपिक्स में डिस्कस किया गया था। तो आ, ये जो चैप्टर है वो Component of Food चैप्टर का नाम है। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि आखिर ये Component of Food में Component है क्या, ठीक है। मतलब फूड में Component क्या होता है, ठीक है, किन किन चीज़ों को फूड का Component कहा जाता है, ठीक है। इससे रिलेटेड सारे बातों को हम लोग आज गौर करेंगे चैप्टर टू में, ठीक है। तो I hope कि पिछला वीडियो जो है वो समझ में आया होगा और आप लोगों का रिस्पांस अच्छा मिल रहा है, जिससे पता चलता है कि नहीं आप वीडियो को समझ रहे हैं और कंसेप्ट को समझते हुए अपने एक्सरसाइज को कंप्लीट करने का काम कर रहे हैं। फिर भी जहाँ पे दिक्कत हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। आज जो हम लोग ये चैप्टर पढ़ने वाले हैं, इस चैप्टर को हम लोग दो भाग में, मतलब दो पार्ट में पढ़ेंगे। part-1 में हाफ पढ़ लेंगे, पार्ट टू में हाफ पढ़ लेंगे, ठीक है। तो आज जो वीडियो है वो part-1 का है, तो गौर करते हैं हम लोग चैप्टर टू को, ठीक है। अब जब जैसे यहाँ पे हम लोग देखते हैं, यहाँ जो Component of Food, मतलब क्या फूड में कुछ Component है। जैसे हम लोग कहते हैं ना कि मिल्क प्रोडक्ट खाने से खाना चाहिए हम लोगों को, फिर हम लोगों को वेजिटेबल्स खाना चाहिए, ठीक है, ग्रीन वेजिटेबल्स, ठीक। फिर आ, आपका जो है वो चिकन हो गया या एग हो गया, इस तरह के foods को मतलब नॉन वेज भी यूज़ करना चाहिए। और ओवरऑल मतलब कि वो रफेज भी हम लोगों को यूज़ करना चाहिए। इवन आप कह सकते हो कि हमारे शरीर को वो सारे foods चाहिए, ठीक है। मतलब जितने भी तरह के foods हों, चाहे वो वेज हो, नॉन वेज हो, ठीक है, मिल्क प्रोडक्ट हो, प्लांट से रिलेटेड हो, एनिमल्स से रिलेटेड हो, जो भी हो, वो सारे फूड प्रोडक्ट हम लोगों को चाहिए ताकि हमारा जो बॉडी है, मतलब ह्यूमन बॉडी जो है वो फुल्ली बैलेंस्ड रहे और जितने भी डिजीज़ेज़ हैं उनसे वो दूर रहे, ठीक है। तो जब सारे Component को हम लोग यूज़ करते हैं भोजन के लिए, ठीक है, when we use all the component which is in food, that food is our balanced diet, है ना। यही ना हम लोग कहते हैं कि बैलेंस डाइट क्या है कि सारे तरह के Component को यूज़ करना, मतलब हमारे अपने जो डाइट होते हैं, डाइट मतलब क्या आहार, तो जो आहार है उसमें हर तरह के फूड को यूज़ करना ताकि हमारा शरीर जो है वो सब Component को यूज़ कर सके। जितना protein चाहिए उतना protein उसको मिले, जितनी fats चाहिए fats मिले, जितने carbohydrates चाहिए कार्बोहाइड्रेट मिले, जितने विटामिन्स चाहिए विटामिन्स के डिफरेंट टाइप्स हैं वो चाहिए, तो सारा कुछ उनको मिले, मतलब शरीर को मिले। इसलिए हम लोगों को क्या चाहिए कि एक बैलेंस डाइट करना चाहिए, है ना। तो अब चलते हैं, देखते हैं यहाँ पे कि आखिर ये Component है क्या। तो जैसे अभी हम लोग जो भी बात किए, चाहे वो कार्बोहाइड्रेट की बात किए, ठीक है, या फिर protein है, ठीक है, या विटामिन्स है, या मिनरल्स है, जो भी है जो फूड में मौजूद होते हैं, ठीक है, किसी भी फूड में मौजूद होते हैं, ठीक है, वो सारे component ही फूड के component कहलाते हैं। मतलब जैसे आप, ठीक है, आ, कुछ फूड कर रहे हो, मतलब फूड खा रहे हो, ठीक है, तो उस फूड में जैसे मान लो कि आप अगर चावल खा रहे हो या फिर रोटी का यूज़ कर रहे हो, तो आप कहते हो ना कि हाँ carbohydrate, we are obtaining carbohydrate from that chapati और राइस, ठीक है। When we use milk तो हम लोग कहते हैं कि we are taking protein from milk और milk product such as ghee, such as क्या कह सकते हैं उसको, पनीर कह सकते हैं, या फिर अदर जो प्रोडक्ट हैं मिल्क के वो, है ना। तो इस तरह हम लोग कह सकते हैं कि जो हम लोगों को फूड में ऑब्टेन होता है, ठीक है, चाहे वो protein हो, चाहे वो विटामिन्स हो, चाहे वो आपका विटामिन्स के डिफरेंट टाइप्स हो, चाहे वो कार्बोहाइड्रेट हो, तो ये सारे जो पोषक तत्व हैं, इसको आप कह लो ऐसे पोषक तत्व जो हैं, जो कि हमारे फूड में मौजूद होते हैं और वो हमारा शरीर उसको एब्जॉर्ब करता है, ठीक है। जो हम फूड को खाते हैं वही फूड ना कहीं ना कहीं एनर्जी हम लोगों को देता है, तो वो सारा जो component है वही component क्या कहलाया, फूड का component, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप समझ चुके होंगे कि यहाँ पे component कहने का मतलब क्या हो गया। तो फूड का component क्या हो गया, कार्बोहाइड्रेट हो गया, protein हो गया, विटामिन्स हो गया, मिनरल्स हो गया, ठीक है। ये सारे जो हैं वो component of food हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। चैप्टर समझ में आया होगा, चैप्टर का नाम। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। कह रहे हैं यहाँ पे देखिए, a meal could consist of a chapati, dal, brinjal curry, ठीक है, another may be rice, sambar, vegetable preparation of ladies finger, bhindi. Yet another meal could be appam, fish curry and vegetables. मतलब जो हम लोग फूड में यूज़ करते हैं, तो हर स्टेट का अपना एक पॉपुलर डिश होता है, है ना। जैसे अगर साउथ में चले जाओ तो उधर जो है वो अपम मिला, या फिर और भी जो कुछ ऐसे डिशेस हैं जो कि आपको इधर नहीं मिल पाएंगे, ठीक है। तो कहने का मतलब कि हर वो जो फूड है, हर वो जो डिशेस हैं, हर डिशेस में कुछ ना कुछ खास होता है जो हमें, हमारे शरीर को, मतलब हमारे बॉडी को अवेलेबल होता है, जिससे कि हमारा बैलेंस डाइट हम लोगों को कंप्लीट करता है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे देखिए एक टेबल है, some common meals of different regions and states, जैसे कि पंजाब, ठीक है, आंध्र प्रदेश, है ना। तो इसी तरह हर जगह का कुछ ना कुछ जो है वो क्या पॉपुलर डिश होता है जहाँ पे यूज़, जैसे कि अगर बिहार की बात करें तो कहते हैं ना कि बिहार में लिट्टी चोखा काफ़ी पॉपुलर होता है, तो कहने का मतलब क्या, हर स्टेट का अपना एक पॉपुलर, जैसे अभी आप कोलकाता चल जाओ तो वहाँ रसगुल्ला और फिश करी ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर होता है, वहाँ के लोग ज़्यादा प्रेफर करते हैं इसको। तो कहने का मतलब क्या, हर डिश जो है वो हर स्टेट का कुछ खास होता है और हर उस डिशेस में कहीं ना कहीं सारे Component अवेलेबल होते हैं जो कि हमारे शरीर को चाहिए होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कह रहे हैं what do different food items contain. अभी तक तो हम लोग जो बात की है कि हर जो भी हम लोग खाते हैं उसमें कहीं ना कहीं, चाहे वो फिश करी हो, चाहे मतलब चाहे वो वेज हो, चाहे वो नॉन वेज हो, ठीक है, कुछ भी हो, सब में कुछ ना कुछ Component जो है हम लोगों को मिलता ही है फूड के माध्यम से, ठीक है। तो अब जो टॉपिक है वो है what do different food item contain, ठीक है, अलग-अलग फूड आइटम में क्या-क्या मिलता है ये हम लोग देखेंगे। We know that each dish is usually made up of one or more ingredients. Ingredients मतलब क्या हो गया, जैसे पिछले चैप्टर में हम लोग देखे थे ना इंग्रेडिएंट्स क्या था, तो किसी भी फूड आइटम को प्रिपेयर करने के लिए जो भी कंटेंट उसमें डालते हैं that is known as ingredients, है ना, which we get from plants और एनिमल्स। चाहे वो फूड आइटम जो है रॉ फूड आइटम वो प्लांट से मिले या एनिमल्स से मिले, हम लोग उसमें इंग्रेडिएंट्स के रूप में कुछ ना कुछ यूज़ करते हैं, ठीक है। अब तो इंग्रेडिएंट कंटेन सम कंपोनेंट्स, ठीक है, that are needed by our body. वो Component क्या है जो कि हमारे शरीर को चाहिए होता है, ठीक है। These components are called nutrients, ठीक है। मतलब फूड में कंटेन वो सारे component, for example carbohydrate, fats, protein, vitamins, minerals, ये जो हैं जो फूड में अवेलेबल होते हैं, ये सारे Component ही क्या कहलाते हैं, nutrients कहलाते हैं, ठीक है। तो अब आपसे पूछा जाएगा what is nutrients, तो nutrients is a collection of component. For example जो जो बताया गया अभी, जैसे कि fats हो गया, कार्बोहाइड्रेट हो गया, विटामिन्स हो गया, प्रोटीन्स हो गया, मिनरल्स हो गया, सारे, ठीक है। The major nutrients in our food named are carbohydrate, ठीक है, proteins, fats, vitamins and minerals. In addition food contains dietary fibres, ठीक है, जिसको रफेज हम लोग कहते हैं ना, रफेज हम लोगों को चाहिए होता है, which are also needed by our body, जो कि हम लोगों के शरीर को भी उसकी आवश्यकता होती है, ठीक है। तो ये क्या था, मेजर फूड आइटम्स था, सॉरी मेजर nutrients था, मतलब कंपोनेंट्स था जो किसी फूड में कंटेन होता, मतलब कि होता है, ठीक है। अब, अब जब हम लोग देखते हैं तो यहाँ पे देखिए क्या कि हर फूड आइटम में, जैसे अभी हम लोग देखें ना यहाँ पे कि, अ, जो मेजर Component है वो क्या क्या है, तो ये देख लिया हम लोग। अब कहता है do all food contains all these nutrients, तो क्या सारे फूड में सारे nutrients होता है? With some simple method we can test whether cooked food or raw ingredient contains one or more these nutrients.
फॉर एग्जांपल जैसे कहने का मतलब कि आप चावल खा रहे हो, ठीक है, तो आप चावल खा रहे हो तो अब क्या चावल में protein भी है, विटामिन्स भी है, मिनरल्स भी है, कार्बोहाइड्रेट भी है, fats भी है। क्या एक फूड में, मतलब कि वो जो चावल है जो आप खा रहे हो, क्या उसमें सारे Component अवेलेबल हैं? तो इसको चेक करने के लिए अलग-अलग डिफरेंट मेथड्स हैं जिससे हम लोग क्या करते हैं, उस फूड में जो भी फूड हम लोग यूज़ करते हैं उसके थ्रू हम लोग फाइंड आउट करते हैं कि उस फूड में कौन सा Component अवेलेबल है, ठीक है। ठीक, तो चलिए हम लोग देखते हैं इसी तरह से कार्बोहाइड्रेट, मतलब किसी फूड में कार्बोहाइड्रेट है या नहीं है, इसकी जांच अगर हम लोग करना चाहें तो कैसे करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। <clears throat> देखिए, let us begin by testing different food items to see if they contain carbohydrate. चलिए हम लोग चेक करते हैं कि क्या दूसरा, मतलब जो भी फूड हम लोग यूज़ करते हैं उसमें किसी खास पर्टिकुलर फूड में कार्बोहाइड्रेट है या नहीं, ये हम लोग वेरीफाई करना है, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर हम लोग किसी फूड में वेरीफाई करना है कि कार्बोहाइड्रेट है या नहीं है, उसके लिए जो प्रोसेस होगा वो ये है। तो देखते हैं, there are many food items, uh, many types of carbohydrate. The main carbohydrate found in our food are in, ठीक है, वो कैसा होता है, in the form of starch, ठीक है, एंड शुगर्स, है ना। जैसे फॉर एग्जांपल अगर इसको आप ऐसे चेक करो तो आप, अ, जब रोटी बन रही होती है घर पे हमारे, तो आप एक रोटी का टुकड़ा तोड़ लो <clears throat> बिना किसी के साथ, चाहे भुजिया या नमक या कुछ भी नहीं, सिर्फ उस रोटी के टुकड़े को मुंह में लो और धीरे धीरे चबाओ, तो आपको देखना हल्का हल्का फील होगा। एक समय के बाद सलाइवा जब पूरी तरह से मिक्स हो जाएगा हमारे मुंह में उस फूड आइटम्स में, तो एक समय के बाद आपको जो रोटी है ना वो हल्का मीठा लगेगा, ठीक है। तो कहने का मतलब कहीं ना कहीं उस फूड आइटम में क्या था, चीनी की मात्रा थी। तो कहना है यहाँ पे, यहाँ पे जो भी बोल रहा है सेंटेंस देखिए, the main, the main carbohydrate found in our food are in, ठीक है, वो कैसा होता है, तो in the form of starch and sugar, ठीक है। अब इसको हम लोग चेक करते हैं कि स्टार्च होता है या नहीं होता, ये कैसे पता चलेगा। तो चलिए, कह रहा है क्या, take a small quantity of food items of raw ingredients, ठीक है, <clears throat> कोई भी ले सकते हैं आप जिसमें carbohydrates है, क्योंकि आपको चेक करना है कि उसमें स्टार्च है या नहीं। तो उसके लिए क्या करना है, observe if there any change in the colour of food items, did it turn the blue और ब्लैक, ठीक है। एक्टिविटी जो है वो यहाँ पे यूज़ किया गया है, देखिएगा यहाँ पे ठीक है, सॉरी, यहाँ पे यूज़ किया गया है। तो मैं डायरेक्टली बताना चाहूँगा कि अगर कोई कार्बोहाइड्रेट है फूड में, ठीक है, और उस फूड को आप चेक करते हो स्टार्च है या नहीं है, तो उस फूड का जो कलर है वो ब्लू और ब्लैक में चेंज होता है, ठीक है। तो अ ब्लू और black colour indicates that it contains starch. तो अगर जैसे फॉर एग्जांपल आलू ले लो, ठीक है, या चावल ही ले लो, अब जो भी कार्बोहाइड्रेट है, मतलब किसी भी फूड को ले लो, आप उसको चेक करना है कि स्टार्च है या नहीं है, मतलब कार्बोहाइड्रेट है बिलोंग करता है या नहीं। तो अगर उसका कलर ब्लू और ब्लैक में चेंज होता है तो that contains starch. Repeat this test with other food items. तो इस तरह से हम लोग और भी बाकी फूड के लिए भी चेक कर सकते हैं। Another method is for testing protein, ठीक है। तो protein के लिए क्या करना होगा, take a small quantity of food item for testing. If the food you want to test is solid, अगर वो ठोस है, है ना, मतलब कि कड़ा है, तो you first need to make it powder, grind it और mash it small quantity of the food item, put some of this in clean tube. Tube जो होता है ना ग्लास का, जिसमें वो ये ऐसे ये एक्टिविटी आप घर पे नहीं कर सकते क्योंकि आपको हो सकता है वो कंटेंट जो चाहिए उसको, जैसे कि जो सॉल्यूबल पार्टिकल्स चाहिए, जो सॉल्यून सॉल्वेंट चाहिए वो आपको वहाँ से नहीं मिल पाए, <clears throat> सॉल्यूशन चाहिए तो नहीं मिल पाए, तो हो सकता है वो आप नहीं कर पाओ, लेकिन आप इसको पढ़ ले सकते हैं। और इसको एक्टिविटी करने के लिए आप अपने स्कूल में जो लैब होता है वहाँ पे जाके इसको चेक कर सकते हैं, वहाँ पे क्योंकि सारा आइटम्स मौजूद होता है, आप इसको वेरीफाई वहाँ पे कर सकते हैं। Put some in clean test tube and ten drops of water to it and shake tube, ठीक है। कह रहे हैं दस जो भी सॉलिड पार्टिकल्स है उसको स्मैश कर लीजिए, मतलब पाउडर बना लीजिए और उसमें दस बूंद पानी डाल दीजिए और हिला दीजिए, ठीक है। Now using dropper add two drops of solution of copper sulphate and ten drops of solution of caustic soda, ठीक है। <clears throat> मतलब क्या, कॉपर सल्फेट और कास्टिक सोडा यूज़ करेंगे किसके चेक करने के लिए, protein को चेक करने के लिए। सेम उसी तरह कार्बोहाइड्रेट को चेक करने के लिए अलग चीज़, fats को चेक करने के लिए अलग चीज़, ठीक है। तो कह रहे हैं क्या कार्बो ये है सल्फेट, कॉपर सल्फेट और कास्टिक सोडा को यूज़ करेंगे, ठीक है। उसमें <clears throat> देखिए फिगर में दिखाया है testing for protein. Test tube shake well and let the test tube stand for few minutes, ठीक है। थोड़ी देर के लिए इसको सेक करके मतलब हिला करके छोड़ दे। What do you see, did the content of the tube turn violet? मतलब क्या, अगर आप protein को चेक कर रहे हो और वो जो आप मिक्स किए उसमें कॉपर सल्फेट और कास्टिक सोडा मिलाने के बाद अगर उस फूड आइटम का या पार्टिकल्स का कलर जो है वॉयलेट में चेंज होता है तो आप कह सकते हो कि that contains protein, है ना। और अगर वॉयलेट में चेंज नहीं होता है तो कह सकते हो कि वो protein नहीं है, है ना।
तो इस तरह से हम लोग अलग-अलग फूड पार्टिकल्स को चेक कर सकते हैं, फूड को चेक कर सकते हैं कि उसमें है या नहीं है। फॉर एग्जांपल जैसे कि आप देख लीजिए यहाँ पे fats, fats को चेक करने का क्या तरीका है। मान लीजिए कोई बी है, बीज है, मतलब कोई दाना है, ठीक है, चलो बादाम ही ले लो। चलो यहाँ पे देख लेते हैं क्या कहता है एक्टिविटी। कहता है take some small quantity of food items, wrap it in a piece of paper and crush it. Take care that the paper does not tear. Now straighten the paper, observe carefully, does it contains any oil patches. मतलब कहना ये चाह रहा है कि मान लो कि आप कोई बादाम ले लो, ठीक है, पाँच छः बादाम ले लो और इसको एक कागज़ में लपेट लो और लपेटने के बाद किसी हार्ड ऑब्जेक्ट से इसको स्मैश करो, मतलब मारो इस पर, इसको पाउडर बनाओ। तो आप थोड़ी देर के बाद देखोगे ये तो पाउडर बन गया। ध्यान देना होगा यहाँ पे कि कागज़ फटे नहीं। इसके बाद आप देखो कि कागज़ में जो है तेलीय पदार्थ लगे होंगे, मतलब चिपचिपा सा तेल सा कुछ पदार्थ होगा जो लगा होगा। अगर इस तरह का मैटर, मतलब सॉरी, अगर इस तरह का जो पदार्थ है वो लगा हुआ है इसमें, तो कहेंगे क्या कि that food particles, मतलब अगर हम लोग बादाम लिए थे तो बादाम में क्या है, फैट है, ठीक है। तो हम लोग तीन तरह से देख चुके हैं कि कैसे किसको किसको चेक करना है, ठीक है। सेम उसी तरह से आप विटामिन्स के लिए अलग कर सकते हो, अलग कर सकते हो, किसी और भी फूड पार्टिकल से चेक कर सकते हो कि क्या है उसमें क्या नहीं है, ठीक है। We tested food items for three nutrients, that is carbohydrate, protein and fats. There are also other nutrients like vitamins and minerals that we are present in different food items. Why do not we need all these nutrients? ठीक है, अब कह रहे हैं क्या, जैसे हम लोग चेक तो कर चुके हैं, लेकिन आखिर ये सब चाहिए क्यों होता है हमारे शरीर को। तो what do various nutrient do in our body. जैसे कि आप यहाँ पे फूड पार्टिकल्स को देख लो, फूड पार्टिकल्स तो फूड को देखने के बाद आप कंफर्म हो सकते हो कि हम लोगों को डिफरेंट डिफरेंट फूड आइटम्स क्यों चाहिए होता है। जैसे हमारे घर में अगर आप देख लो, जो हमारी मम्मी होती हैं, मम्मी क्या होती हैं कि हर दिन डिफरेंट डिफरेंट फूड आइटम्स को प्रिपेयर करने का काम करती हैं। इससे क्या होता है, हमें हमारे शरीर को जो है वो बैलेंस डाइट मिलता रहता है। ऐसा नहीं है कि बस दूध, दूध खा रहे हैं तो बस दूध ही खा रहे हैं, दूध ही खा रहे हैं, मतलब दूध का प्रोडक्ट ही खा रहे हैं, ऐसा नहीं होता। फिर कभी ना कभी वो वेज होता है तो कभी नॉन वेज होता है, तो कभी कुछ ऐसे होते हैं जो हम लोगों को पसंद नहीं होता, पर वो हमारे शरीर के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होता है। <clears throat> Carbohydrate mainly provide energy to our body, ठीक है। Fats also gives us energy. In fact fats much more energy compare to the some component of carbohydrate, ठीक है। जैसे कि आप देखो ना, fats जो भी लेबर होते हैं ना, मतलब जिनको जो कड़ी मेहनत करते हैं उनको देखना आप carbohydrates ज़्यादा दिया जाता है, फैट ज़्यादा दिया जाता है, इसलिए ताकि उन्हें एनर्जी आए। Food containing <clears throat> Food containing fats and carbohydrate also called energy giving food, ठीक है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन बनता है, which food calls of carbohydrate, sorry energy giving food, तो fats and carbohydrates are called energy giving foods. तो अब यहाँ पे देखिए सोर्सेस ऑफ कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। देखिए यहाँ पे अलग-अलग फूड पार्टिकल्स है जहाँ पे आप देख सकते हो सबका नाम, ठीक है। इसके बाद फिर आप देखो यहाँ पे <clears throat> fats के लिए तो है ना, जिसमें कि ऑयल्स भी हैं और इसके बाद फिर एनिमल प्रोडक्ट्स भी हैं, ठीक है। तो यहाँ देखिए सम सोर्सेस ऑफ प्रोटीन्स, ठीक है, plant source and animal source, मतलब वो चाहे वो protein एनिमल से मिले या प्लांट से मिले, ये सब हैं, ठीक है। तो कह रहा है क्या, अभी तक हमने देखे एनर्जी गिविंग फूड कौन सा हो गया आपका, fats एंड carbohydrates. दूसरा, vitamins helps in protecting our body against disease. Vitamins also helps in keeping our eyes, bones, teeth and gums healthy, ठीक है। तो जब भी आप पढ़ रहे होगे, इस वीडियो को देख रहे होगे, तो आपके पास अगर बुक है तब तो अच्छी बात है। बुक में आप अंडरलाइन करते जाओ कौन सा फूड के लिए, कौन सा फूड हमारे बॉडी को क्या फ़ायदा पहुंचाता है, ये आप अंडरलाइन करते चले जाओ, ठीक है। <clears throat> और अगर बुक नहीं है तो मैं इस वीडियो के साथ पीडीएफ को लिंक कर दूंगा, आप उस पीडीएफ को डाउनलोड करके रख सकते हो और जब नोट्स बनाओगे तब इस तरह के पॉइंट्स को आप लिख सकते हो। Vitamins are different kinds of kinds known by different names. Some vitamins are A, B, C, D, E, K, ठीक है। तो इस तरह विटामिन्स को डिवाइड किया गया है। There are also a group of vitamins called <clears throat> vitamin B complex. Our body needs all the types of vitamin in small quantity. Vitamin A keeps our skin, eyes healthy. जैसे ये लाइन मिला ना, तो इस लाइन को अंडरलाइन कर लेंगे हम लोग बुक में। Vitamin C helps to fight, ठीक है, अगेंस्ट मेनी डिजीज, इसको अंडरलाइन कर लेंगे। विटामिन डी क्या करता है वो लिख लेंगे, विटामिन ई क्या करता है। तो इस तरह से हम लोग अलग-अलग कंटेंट को जो है वो उसको अंडरलाइन करके रखेंगे, क्योंकि इन फ्यूचर एग्जाम में फिल इन the blanks के रूप में ऐसा आता है कि what does vitamin D do, ठीक है, तो आपको वहाँ पे लिखना होगा आंसर। तो ये जब तक आप अंडरलाइन करके नहीं रखोगे तो आपको फिर ये याद रहना मुश्किल हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे देखिए some sources of vitamin A, ठीक है, इसी तरह बी, फिर सी और फिर डी। तो ये सब सोर्सेस हैं जिसमें कि आप, आप देखिए कह रहे हैं क्या, जैसे कि हम लोग क्या कहते हैं ना, सूर्य में मतलब सन के रेज में रहते हैं हम लोग डायरेक्ट, तो वो क्या होता है, विटामिन डी करता है ना, प्रोवाइड करवाता है हम लोगों को। तो for proper growth of body and the maintain a good health some sources of different minerals are shown in figure 2.10। ठीक है, तो यहाँ भी कुछ सोर्सेज दिए हुए हैं। Most food item usually have more than new-, one nutrients. ठीक, तो इसका जो फिगर है वो आप यहाँ देख सकते हैं। आप जो यहाँ फिगर 2.10, 2.10 देखिए, यहाँ पे सोर्सेज ऑफ मिनरल्स है। ठीक है, तो सोर्सेज ऑफ मिनरल्स में ये जो है जिससे कि हम लोगों के शरीर में सोर्स मतलब मिनरल्स मिलता है और इस तरह से हमारा शरीर जो है वो उसको ऑब्टेन करता है। ठीक है, अब most food item usually have more than one nutrients. You may have noticed that this, um, notice this while recording your observation in table point two point two. However, in a given raw material, one particular nutrients may be present in much larger than quant-, much larger quantity than others. For example, rice has more carbohydrates than other nutrients. Thus, we say that carbohydrate rich source of food. ठीक है, मतलब राइस क्या हो गया, सबसे ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट मौजूद करवा रहा है। ठीक है, तो आज का जो टॉपिक है वो हम लोग यहीं तक रहने देते हैं। ये जो है रिच सोर्स ऑफ फूड, इसके बाद हम लोग डाइटरी फाइबर्स करके देखेंगे, नहीं तो फिर क्या होगा कि वीडियो लंबा हो जाएगा। तो हम लोग नेक्स्ट जो वीडियो होगा उसमें हम लोग नेक्स्ट का पार्ट जो है उसको देख लेंगे और फिर हम लोग चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। तो I hope अभी तक जो हम लोग देखे हैं वो आपको समझ में आया होगा। तो यहाँ तक रहने देता हूँ और इसके बाद फिर आप अभी तक जो पढ़े उसको रिवाइज़ कर ले। फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ, जहाँ पे हम लोग देखेंगे क्या डाइटरी फाइबर्स। तो thanks for the day.